हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। मैं KR saini KR education पे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, railway के अंदर साल की पहली भर्ती यहां पे आ चुकी है। rpf si और Constable की नोटिफिकेशन आ गया है। बात करें कितने पदों पर भर्ती आई है, एग्जाम कब होना है, एग्जाम प्रोसेस क्या चेंज हो गया है, वही रहने वाला है। तो बहुत बड़ी good news है दोस्तों, ऑफिशियल लेटर है आज ही की डेट का। तो आप सभी लोगों को मैं ऑफिशियल लेटर बता देता हूँ, क्या एज क्राइटेरिया रहने वाला है, क्या में जो है छूट मिलेगी या नहीं मिलेगी, सारा कुछ यहाँ पे वाइड जो है नोटिफिकेशन आया है। कंप्लीटली बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। बहुत बड़ी good news है दोस्तों। दोस्तों, railway के किसी भी एग्जाम के लिए मैथमेटिक्स के लिए मोर देन सफिशिएंट है ये किरण पब्लिकेशन की किताब। और इसमें देखिए क्या खास बात है, दस हज़ार प्लस इसमें ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव क्वेश्चन है। और आज तक के जो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन आए हुए हैं सभी एग्जाम में railway के, देख लीजिए, पैरामेडिकल है, लेवल वन पोस्ट है, मिनिस्ट्रियल है, सारी पोस्टें हैं, rpf constable है, जेई है, ग्रुप डी है, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए मोर देन सफिशिएंट है। इसमें आपके जो है टॉपिक वाइज भी रहेंगे क्वेश्चन, तो आप जो है ये बुक प्रेफर कर सकते हो मैथमेटिक्स के लिए। और एकदम जो है इसका new एडिशन आपको मिलने वाला है। और दोस्तों यहाँ पे सारे कुछ जो है आपको उन्नीस सौ छियानवे से अभी तक के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है वो इस बुक में एक जगह मिल जाएंगे, तो आप इस बुक को प्रेफर कर सकते हैं। मोर देन सफिशिएंट मैथमेटिक्स के रहने वाली है। अब देखिए दोस्तों, मैं आपको जो नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ क्या कुछ आया है। दोस्तों स्क्रीन पे जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का मिनिस्ट्री ऑफ railway का लेटर आप देख पा रहे होंगे। ये जो है आज ही का डेट का है, दो एक दो हज़ार चौबीस। और इसमें देखिए, इस पूरे लेटर को जो है मैंने अच्छे से पढ़ा है, ये मेरे को कहीं से भी जो है फेक नहीं लग रहा है, ऑथेंटिक जो है ये मेरे को लेटर लग रहा है। और इसमें जो वैकेंसीज वगैरह सारी कुछ बात की गई है। और देखिए दोस्तों, ये जो लेटर लिखा गया है वो यहाँ पे सभी जो principal chief secretary commissioner RPF all zonal railways including Kolkata metro RPSF, इन सभी को जो है लिखा लिखा गया है। और लेटर का नंबर ये रहने वाला है। इसमें देखिए दोस्तों, काम काम की चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। सब्जेक्ट जो है इसका procedure for recruitment of sub inspector and constable in RPF RPFSF। देखिए बहुत टाइम से जो है आरपीएफ की वैकेंसी आने की थी, सभी लोगों को इंतजार था, फाइनली यहाँ पे वैकेंसी आ भी गई है। और देखिए दोस्तों, ये जो है सारा कुछ इस लेटर में बताया गया है, क्या एज क्राइटेरिया रहने वाला है और सारे कुछ प्रोसीजर यहाँ पे बताया गया है। पीईटी पीएमई कब होने है, क्या होना, सारा कुछ इसमें बताया गया है। देखिए ये जो है सब्जेक्ट इसका ये हो गया procedure for recruitment sub inspector and constable in RPF RPSF। देखिए वैकेंसीज के बारे में बताया गया है यहाँ पे, number of vacancies to be filled shall be decided by ministry of railway from time to time. देखिए यहाँ पे बताया गया है कि जैसे कि काफ़ी सारे रिटायरमेंट वगैरह हैं, ट्रांसफर वगैरह हैं, कुछ भी यहाँ पे होते हैं, तो कोई भी पोस्ट यहाँ पे वैकेंट होती है, कोई सीट छोड़ता है rpf constable की या एसआई की, तो ये इस इन सभी को जो फिलअप करने के लिए railway यहाँ पे टाइम टू टाइम जो है वैकेंसी यहाँ पे निकालता रहता है। लेकिन करंट में जो वैकेंसी है, the current round of recruitment, जो अभी का राउंड चल रहा है, इसमें वैकेंसी जो आने वाली है वो है दो हज़ार पदों पर यहाँ पे नोटिफिकेशन निकला है। और ये जो है ढाई सौ पद जो है इसमें rpf si के रहने वाले हैं। तो ये जो है बहुत बड़ी मात्रा में तो वैकेंसी नहीं है, लेकिन फिर भी जो है अच्छी खासी मात्रा में वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिली है। और देखिए सारे कुछ जो एक्स सर्विसमैन के लिए दस परसेंट का कोटा है वो भी इसमें रहेगा, और पंद्रह percent vacancy shall be reserve for women. तो इसमें यह कहा गया है कि पंद्रह परसेंट वैकेंसी महिलाओं के लिए रिजर्व रहेगी। तो इतनी जो वैकेंसी यहाँ पे टोटल आपको बाईस सौ पचास वैकेंसी आने वाली है rpf si और Constable की। इस पे देखिए रिक्रूटमेंट प्रोसेस रहा है तीन फेज में आपका एक वो होगा।
एग्जाम पहला होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा to be conducted by RRB. देखिए दोस्तों, यहाँ पे पहले ऐसा होता था, पहले आरपीएफ इसका एग्जाम कंडक्ट कराती थी, लेकिन अब जो है railway बोर्ड आरआरबी जो है इसका एग्जाम कंडक्ट कराएगी। और पीईटी और पीएमई जो है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट जो है वो आरपीएफ खुद करवाएगी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है वो भी आरपीएफ खुद करवाएगी। यानी एग्जाम इस बार जो है आरआरबी लेने जा रही है। देखिए इसमें nomination of nodal officer, nodal officer जो है अलग अलग यहाँ पे जो है बनाए गए हैं। और ये है consumption of central recruitment committee, committee बनाई गई है अपने काम के लिए। अपन आगे देखते हैं यहाँ पे, ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे इन जो इस रीजन में, ईस्ट रीजन में इतने सारे जोन पड़ते हैं, वेस्ट रीजन में इतने, नॉर्थ में इतने, साउथ में इतने। तो इनके लिए जो नोडल पीसीएससी बनाए गए हैं वो देखिए इस लीग के लिए ईस्टर्न कोल railway बना दिया, इसको सीआर बना दिया, इसको एनआर बना दिया। तो इसमें भी अपने काम की कोई चीज़ नहीं है। आगे अपन देखते हैं यहाँ पे दोस्तों, ये कमेटी वगैरह या किसमें माइनॉरिटी ओबीसी एससी एसटी के बारे में बताया गया है। ये देखिए eligibility of candidates graduate from a recognised university, यानी सब इंस्पेक्टर के लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो आप किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन हो, सिंपल ग्रेजुएशन, तो आप जो है सब इंस्पेक्टर के लिए अप्लाई कर सकते हो। और एज जो है 20 से 25 रहने वाली है जनरल वालों की, और उसके बाद में अलग अलग जो कम्युनिटी है उनको अलग अलग यहाँ पे छूट मिलने वाली है। Constable के लिए टेंथ पास आप किसी भी इक्विवेलेंट फ्रॉम रिक्वायरमेंट बोर्ड से अगर आप टेंथ पास हो तो आप एलिजिबल हो Constable के लिए। एज आपकी रहेगी अठारह से पच्चीस जनरल वालों के लिए, और अलग अलग कम्युनिटीज़ को यहाँ पे छूट दी गई है। और ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे किसको कितने साल की छूट मिलने वाली है। एस सी एस टी में अगर आप हो तो पाँच साल की छूट मिलेगी, ओबीसी में हो तो तीन साल की। और candidates who had ordinarily been domicile in the union territory, और जो यूनियन टेरिटरी और जम्मू कश्मीर वगैरह से हैं, लद्दाख से, उनको यूआर और ईडब्ल्यूएस वालों की पाँच साल की यहाँ पे छूट मिल रही है, ओबीसी को आठ की और एस सी एस टी को दस साल की। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि किसको जो है कितने साल की यहाँ पे छूट मिलने वाली है और कहाँ पे मिलने वाली है। और विडो या डाइवोर्स है जिन्होंने दोबारा शादी नहीं की है उनको भी जो है यूआर और ईडब्ल्यूएस में दो साल की छूट मिलेगी, ओबीसी वालों को पाँच साल की, एस सी एस टी में सात साल की। और स्पेशल प्रोविजन फॉर एक्स के लिए क्या प्रोविजन है, मैं इसको पीडीएफ को टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, आप वहां से डिटेल्स जाके पढ़ सकते हैं। देखिए दोस्तों, फिजिकल मेजरमेंट में आपका रहने वाला है। ओबीसी जनरल में अगर आप मेल कैंडिडेट्स हो तो एक सौ पैंसठ आपकी हाइट होनी चाहिए, एस सी एस टी में एक सौ साठ होनी चाहिए, और ये जो है गोरखा, ये जो जहाँ भी जगह दे रखी है इनके लिए एक सौ तिरसठ होनी चाहिए। फीमेल के लिए आपकी यह हाइट रहेगी। और चेस्ट ये जो है अस्सी और पिचासी आपका फुलाए और बिना फुलाए रहना है। एस सी एस टी वालों का छिहत्तर पॉइंट दो है, इक्यासी पॉइंट दो है, ये आप देख लीजिए। और एस सी और पिचासी इन लोगों का रहने वाला है। इसके आगे पब्लिकेशन ऑन एम्प्लॉयमेंट नोटिस, देखिए एम्प्लॉयमेंट जो नोटिस है सारा कुछ जिम्मा इस बार आरआरबी को दिया गया है। It shall be done by railway recruitment board. जो एम्प्लॉयमेंट नोटिस है इसका ये आरआरबी निकालेगी। The notification shall be vetted by seniority directory before issue by railway recruitment board. Engagement of genius, ये देख लीजिए सारे कुछ चीज़ें इसमें आप लिखी हुई है, सारा कुछ जिम्मा जो है आरआरबी को दिया गया है। यहाँ पे देख लीजिए इसका भी जो काम है वो आरआरबी यहाँ पे करने वाला है।
यहाँ पे लिखा हुआ कि जो सीबीटी होगा उसका कौन देखेगा, तो it shall be done, जैसा कि अपन देखा आरआरबी इस बार कराएगा। Mode of filling up of all application by application and other condition, ये सारा कुछ जिम्मा यहाँ पे आरआरबी को दिया गया है। आगे देखेंगे तो in the, in the event of cancellation of notification vacancies the examination fees will not be refunded. आपके एग्जामिनेशन फीस रिफंड नहीं होगी। एग्जामिनेशन फीस, फीस जो है क्या रहने वाली है वो भी आरआरबी यहाँ पे डिसाइड करेगा, और मोड्स ऑफ पेमेंट है वो सारा कुछ आरआरबी यहाँ पे डिसाइड करेगा। देखिए आरआरबी ने जो है सारा कुछ जिम्मा इस बार दिया गया है। और आगे जो है जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा आपका, उसमें लैंग्वेज का ऑप्शन भी आरआरबी के पास रहेगा। डेट और टाइम सीबीटी कब कंडक्ट होगा वो भी आरआरबी यहाँ पे डिसाइड करेगी। The schedule of computer based shall be decided by RRB. यानी सारा कुछ एग्जाम का जो काम है वो आरआरबी को इस बार दिया गया है। It will be necessary to obtain पैंतीस परसेंट, यानी ये थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपको लाना ही होगा जनरल ओबीसी वालों को, और तीस परसेंट मार्क्स आपको एस सी एस टी वालों को लाना ही पड़ेगा, नहीं तो आप जो है क्वालिफाई नहीं करोगे। इसके आगे एग्जाम में देखिए यहाँ पे ये आरपीएफ की तरफ से जो है railway बोर्ड को सजेशन है, वो माने या ना माने ये जो है उस पर डिपेंड करता है। हो सकता है इसमें कुछ चेंजेस भी हो जाए। यहाँ सारे कुछ चीज़ें लिखी हुई है। देखिए टाइम जो है नब्बे मिनट का रखा है, नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे एक सौ बीस, एक सौ बीस रखा गया, और जनरल अवेयरनेस के पचास है, और अर्थमेटिक के पैंतीस यानी गणित के, और जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग के पैंतीस, ये आपके जो है यहाँ पे रहने वाले हैं। एक सौ बीस क्वेश्चन नब्बे मिनट में आपको करने हैं, चाहे सब इंस्पेक्टर हो Constable हो, एक ही पेपर लगेगा। प्री या मेंस इसमें अलग अलग एग्जाम नहीं होंगे। सीबीटी में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे जनरल अवेयरनेस में आपको जो है यहाँ पे आ, आ, एक तरह से Syllabus भी दे दिया गया, आप देख सकते हैं कौन कौन से टॉपिक आपके यहाँ पे आने वाले हैं। Language of question paper will be, ये भी जो है आरआरबी डिसाइड करेगा कि आपकी जो है लैंग्वेज कौन सी यहाँ पे कौन कौन सी लैंग्वेज का ऑप्शन आपको दिया जाएगा। और finalisation of process after computer based exam, जब आप कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम दोगे तो उसके बाद में नेक्स्ट प्रोसेस आपकी आगे होगी, पीईटी पीएमई जो भी होगी, और पीईटी और पीएमई जो है आपकी खुद आरपीएफ ही करवाएगी। सारे कुछ जो है क्या क्या मेजरमेंट रहने वाला वो देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, सब इंस्पेक्टर में आपको जो है सोलह सौ मीटर दौड़ना है छः मिनट और तीस सेकंड में, Constable के लिए पाँच मिनट और पैंतालीस सेकंड में, और सब इंस्पेक्टर फीमेल को जो है आठ आठ सौ मीटर दौड़ना है चार मिनट में, और Constable फीमेल जो है तीन मिनट चालीस सेकंड में दौड़ना है। लॉन्ग जंप आप देख लीजिए बारह फीट नौ फीट है इसमें, सब इंस्पेक्टर के लिए बारह फीट है और सब इंस्पेक्टर फीमेल के लिए नौ फीट है, Constable के लिए चौदह है और Constable फीमेल के लिए नौ है। इसी हाई जंप भी देख लीजिए, इतना आप इसमें मांगा गया है। और ये सारी कुछ डिटेल्स इसमें देख दे रही है। एक सर्विसमैन जो भी है उनको जो भी उनकी प्रॉपर छूट मिलती है वो आप देख पाएंगे इसमें। सारा कुछ जो लेटर आप आराम से पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं टेलीग्राम ग्रुप में इसको डाल दूंगा। फॉर्मेट ऑफ सर्टिफिकेट वगैरह किस किस फॉर्मेट में चाहिए, हालांकि अब बात में आगे की बातें हैं। और ये सारी कुछ डिटेल थी दोस्तों, आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। बहुत अच्छी वैकेंसी है और साल के शुरुआत में जो एक तरह से good news मिली है, जो भी भाई यहाँ पे काफ़ी टाइम से आरपीएफ की वैकेंसी का इंतजार कर रहे थे उन लोगों के लिए खुशखबरी है। आप अच्छे से जी जान से लग जाइए। एग्जाम भी जो है कभी इसका कंडक्ट हो सकता है अभी, हालांकि जो एग्जाम डेट आरआरबी इसमें कंफर्म करेगा और एक वाइड नोटिफिकेशन दोबारा से निकलेगा, उसमें सारी कुछ रहेंगे, आपके एग्जाम डेट रहेंगे, फॉर्म भरने की जो है तारीख वगैरह रहेगी। बाकी इस बार जो है आरपीएफ ने सारी कुछ डिटेल यहाँ पे दे दी है कि इतनी इतनी वैकेंसी जो है यहाँ पे निकलेगी। दो हज़ार Constable है और ढाई सौ आपकी rpf si की वैकेंसी है। तो बहुत ज़्यादा वैकेंसी तो नहीं कह सकते, लेकिन जो भी आई है वो उसके लिए आप तैयारी कीजिए। Thank you.